Hello friends, welcome to universe classes. स्वागत है आप सभी का universe classes की यूट्यूब चैनल में। तो कैसे आप सभी? हम पूरी उम्मीद करते हैं कि आप शानदार होंगे और शानदार तरीके से अपनी पढ़ाई को जारी रखे होंगे। और आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आप उसमें पूरा एफर्ट लगाएं जिससे कि आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन मिल सके और रिजल्ट आ सके। तो बढ़ते हैं आज के इस सेगमेंट में, जिसमें हम बात करेंगे Square nikalne ki trick. दो अंकों का जो Square होता है, यदि आपको याद है तो अच्छी बात है, यदि नहीं आता तो आपको ये कोई ज़रूरत नहीं है आपको याद करने की। आप जो है जितना पाँच से दस सेकंड में आप Square निकाल सकते हैं दो अंकों का। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। उससे पहले आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। इस सेशन डेली शाम को सात बजे होता है। Square निकालने की ट्रिक, इसमें हम आगे बढ़ेंगे, फिर अगला कल डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद तीन अंकों की, उसके बाद जो है आपको फिर क्यूब की ट्रिक बताएंगे। और इससे पहले कि आपने यदि गुणा करने की ट्रिक नहीं देखी है, जो कि होता है बेसिकली दो अंकों का, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से उसको आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं, जो कि कैलकुलेशन में काफ़ी हेल्प करेगा। यदि आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं, एकेडमिक स्टूडेंट हैं, तब भी आप उसको देखें, जिससे कि आपको काफ़ी नॉलेज मिलने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेगमेंट की। मान लीजिए आपको निकालना है, सबसे पहले बात करते हैं पच्चीस की। बेसिकली पच्चीस का Square कुछ लोगों को याद होगा, जिसको नहीं याद है उसके लिए पच्चीस का Square यदि आपको निकालना है तो क्या करना होगा, आपको कुछ करना नहीं है, कोई किसी के नज़दीक नहीं जाना है, आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, जो ये पहला नंबर दिख रहा है पाँच, पाँच का आपको Square करना है। पाँच पच्चीस कितना होता है, पच्चीस। पच्चीस को पाँच लिखेंगे आप, दो कैरी रखेंगे जो कि अगले में जोड़ना है। अब क्या करना है, ठीक, अब इस दो का पाँच में फिर जितना आएगा उसमें इस दो से, यानी कि दो पच्चीस दस, दस दूनी बीस, और ये जो तो कैरी था बीस और दो बाईस, बाईस को कितना होता है दो, फिर हाथ से लगेगा दो, सॉरी हाँ। उसके बाद क्या होता है, दो दूनी चार, दो का Square करेंगे दो दूनी चार होता है, और चार और दो छः, ठीक, छः सौ पच्चीस आ गया। आप सेकंड से इसको निकाल सकते हैं। मुझे टाइम लग रहा है सिर्फ और सिर्फ समझाने में, यदि आप इसको सीख जाएंगे तो आप सेकंड में देख कर इसको बता सकते हैं। चलिए और एक देखते हैं। यदि आपको निकालना है तेईस का Square, ठीक, तेईस का Square निकालना आपको, तो क्या करना होगा, तीन का Square करेंगे, इस तीन का Square करेंगे, तीन तिरिका नौ, ठीक। अब क्या करना है, इस दो का तीन में गुणा, दो तीन छः और छः दूनी बारह, बारह का दो हासिल एक। अब इस दो का आप गुणा Square करेंगे, दो दूनी चार और एक पाँच, ठीक, पाँच सौ उनतीस आ गया आपका आंसर। ठीक, आगे कुछ देखते हैं। अब मान लीजिए आपको चौबीस का करना है, ठीक है, मैं छोटे छोटे नंबर लिख बता रहा हूँ आपको, फिर बड़ा नंबर बताऊंगा। चौबीस का करना है तो चार चौका सोलह, सोलह का छः हासिल एक आएगा, ठीक, दो चौका आठ और आठ दूनी सोलह, सोलह और एक सत्रह, सत्रह को सात हासिल फिर लगेगा एक, दो का Square करेंगे चार और एक पाँच, पाँच सौ छिहत्तर, यानी कि चौबीस का Square आपके पास आएगा पाँच सौ छिहत्तर। एक और देखते हैं, मान लीजिए आपको देख, देखना छब्बीस का देख लीजिए, छब्बीस का देख लीजिए क्या करना है। इस छः का Square करेंगे, छः छः के छत्तीस, छत्तीस को छः हासिल लगेगा तीन, ठीक है, दो छः के बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस और ये तीन कैरी था, चौबीस और तीन कितना होता है सत्ताईस, सत्ताईस को सात फिर हासिल लगेगा दो, ठीक है, और दो दूनी चार, चार और दो कितना होता है छः, छः सौ छिहत्तर आएगा। आप छब्बीस का Square आप निकाल के देख सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं।
कुछ और देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए ये तो हो गया तेईस का, चौबीस का, पच्चीस का, छब्बीस का। अब बात करते हैं हम बत्तीस का। मान लीजिए थोड़ा बड़ा नंबर लो, बत्तीस का निकालेंगे तो बत्तीस के लिए भी वही करना है जो आप करते आ रहे हैं। दो दूनी चार, ठीक है, कोई कैरी नहीं तो नहीं लिखेंगे। तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह को दो हासिल लगेगा एक, तीन तिरिका नौ और एक दस, एक हज़ार चौबीस। आप बत्तीस का स्क्वायर निकाल के देख सकते हैं, एक हज़ार चौबीस ही आएगा। अब बात करते हैं अड़तालीस, अड़तालीस का देख लेते हैं। आठ अट्ठे कितना होता है चौंसठ, चौंसठ को क्या हो जाएगा चार, हाथ से लगेगा छः, चार बटे बत्तीस, बत्तीस और दूनी कितना दो, बत्तीस दूनी चौंसठ, चौंसठ और छः कितना हो जाएगा सत्तर, सत्तर को हो जाएगा जीरो, फिर हाथ से लगेगा आपके पास अब सात, ठीक है। चार चौक होता होता है सोलह, सोलह में आप सात जोड़ेंगे आ जाएगा तेईस, यानी कि तेईस सौ चार हो जाएगा। अड़तालीस का आप स्क्वायर निकालते हैं तो तेईस सौ चार। तो हम उम्मीद करते हैं आप इसको सीख गए होंगे। अब एक नंबर और देख चलते हैं जो कि बड़ा नंबर लेते हैं। मान लीजिए आपको लेना है चौहत्तर का लेना है, सेवेंटी फोर का लेना है, तो क्या करना है, चार चौके सोलह, सोलह को छः, सोलह को छः हो जाएगा, हाथ से लगेगा एक, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन और एक जो हासिल था ये हो जाएगा संतावन, संतावन को हो जाएगा सात, फिर हासिल लगेगा पाँच, ठीक है। और सात सत्ते कितना होता है उनचास, उनचास और पाँच एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चौवन, चौवन सौ छिहत्तर आ जाएगा आपका चौहत्तर का स्क्वायर स्क्वायर। तो आपको कोई नंबर याद नहीं रखना है, इस तरह से आप इसको आसानी से सीख सकते हैं और आप अपने कैलकुलेशन में अप्लाई कर सकते हैं, जिसको जिससे कि आपको आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगा। तो चलिए आप सीख चुके हैं, अब आपको सिर्फ और सिर्फ देख के बताना है। मैं कुछ नंबर लिख रहा हूँ, ठीक है, आप इसमें कमेंट करके बताएंगे। जैसे मान लीजिए आपको सेवेंटी टू का स्क्वायर निकालना है, आप कमेंट करके कमेंट बॉक्स में करें कितना आपको होगा। सेवेंटी टू हो गया, फिर थर्टी फोर हो गया, थर्टी फोर का नहीं बताया मैंने, थर्टी फोर का कमेंट करके बताएंगे कितना हो गया, ठीक, थर्टी फोर हो गया। और एक और ले लीजिए, ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स का निकाल दिया मैंने, ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन का ले लीजिए। इतना स्क्वायर करके बताएंगे कितना हो रहा है, कमेंट करके कमेंट कमेंट बॉक्स में बताएं, जिससे पता चले कि आप सीख चुके हैं। आइए कुछ इसी को हम थोड़ा ऐसे कैसे फास्टली कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने ले लिया थर्टी थ्री, कुछ नहीं करना है, आप मन में कर सकते हैं। तीन तरीका नौ हो गया, ठीक, नौ, तीन तरीका, तीन तरीका नौ दूनी अट्ठारह, एक आठ हासिल एक, तीन तरीका नौ एक दस आ गया ना। सेकेंड्स में निकाल पा रहे हैं नहीं निकाल पा रहे हैं। अब मान लीजिए आपको लेना है थर्टी सिक्स का, थर्टी सिक्स का निकालना है, छः छः छत्तीस को छः हासिल तीन, मन में रखे रहिए, तीन छः अट्ठारह, अट्ठारह, अठारह दूनी छत्तीस और तीन उनतालीस नौ हासिल तीन, तीन तिरका नौ और तीन बारह, बारह सौ छियानवे, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप इस कॉन्सेप्ट को समझ पाए होंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएंगे, जिससे कि आपकी प्रतिक्रिया हमें मिल सके। और आप और भी जो है किस चीज़ पे ट्रिक चाहते हैं तो कमेंट करेंगे, हम उस पर बना देंगे। तो I hope आप इसको समझ पाए होंगे और हम पूरी उम्मीद है कि आप इसको अच्छे से समझ गए होंगे। अब जो हमने क्वेश्चन दिया है उसका आप कमेंट भी करेंगे। तो ठीक है, रखते हैं आज का सेशन यहीं पर, और अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। फिर मिलेंगे हम, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।